दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि कैसे अगर आप अपना पैसा transfer कर रहे हैं और आपका पैसा transfer नहीं हो रहा है और आपको बार-बार इस प्रकार का मैसेज शो हो रहा है, तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कैसे आप इस प्रॉब्लम को बिल्कुल आसानी से solve कर सकते हैं। सबसे पहले हम आपको बता दें कि दोस्तों, इस प्रकार के नोटिफिकेशन आपको मिलने का प्रॉब्लम हो सकता है कि आपका बैंक का सर्वर डाउन हो, लेकिन अगर आपका बैंक का सर्वर भी अगर डाउन नहीं है तो आपको इस प्रॉब्लम को कैसे solve करना है, आज के इस वीडियो में हम आपको इसका लाइव प्रूफ दिखाने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे हैं कि हमने एक व्यक्ति को पैसे transfer किए थे, लेकिन हमारा वो पैसा transfer नहीं हुआ है। अब दोस्तों दोबारा से हम दूसरे व्यक्ति को पैसे transfer करके दिखाते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, हमने दूसरा व्यक्ति को पैसे transfer करने का प्रोसेस शुरू कर दिया है। अब दोस्तों हम यहाँ पर कुछ सेकंड्स वेट करते हैं। कुछ सेकंड्स वेट करने के साथ ही आप यहाँ पर भी देख पा रहे हैं कि हमारा transfer अनसक्सेसफुल हो चुका है। अब दोस्तों इस प्रॉब्लम को हमें कैसे solve करना है, आइए इसका प्रोसेस हम बताते हैं। तो सिंपल सा हमें यहाँ से बैक आ जाना है। बैक आने के बाद ऊपर कॉर्नर में हमारे आइकन पे क्लिक करना है। अब दोस्तों यहाँ पर हमें बैंक अकाउंट का नीचे में ऑप्शन मिलता है, उस पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद हमारा बैंक अकाउंट ऊपर में शो होता है। अपने बैंक अकाउंट को हमें सेलेक्ट करना है। जब हम अपना बैंक अकाउंट सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर हमें बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर हमें मैनेज यूपीआई आईडी का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करना है। जब हम इस पर क्लिक करते हैं तो ऊपर में हमारा एक्टिव यूपीआई आईडी शो होता है। अब दोस्तों इसके अलावा हमें यहाँ पर बहुत सारे यूपीआई आईडी एक्टिव करने का ऑप्शन मिल जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर सिंपल सा हमें दूसरा यूपीआई आईडी एक्टिवेट कर लेना है। आप यहाँ पर अलग-अलग बैंकों का अलग-अलग यूपीआई आईडी देख पा रहे हैं। जो भी आपको पसंद आता है उस यूपीआई आईडी को आप एक्टिवेट कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल हम एक यूपीआई आईडी सेलेक्ट कर लेते हैं। अब आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि हमारा यूपीआई आईडी एक्टिवेट हो रहा है। अब दोस्तों हमारा यूपीआई आईडी सक्सेसफुली एक्टिवेट हो चुका है। अब दोस्तों आप नया और पुराना यूपीआई आईडी देख पा रहे हैं। अब दोस्तों फाइनली हमें यहाँ से बैक आना है। बैक आने के बाद हमें अपने यूजर इंटरफेस पर आ जाना है। अब दोस्तों हमें दोबारा से ट्रांजैक्शन का प्रोसेस शुरू करना है। हमें कोई सा भी कॉन्टैक्ट सेलेक्ट करना है, उसके बाद अमाउंट इंटर करना है, उसके बाद हमें कोई नोट इंटर कर देना है, कंफर्म करना है। कंफर्म करने के बाद नीचे हमें पे के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब दोस्तों हमें ओके पर क्लिक करना है। उसके बाद अब हमें यहाँ पर अपना यूपीआई पिन इंटर करना होता है। यूपीआई पिन हमें कंफर्म करना है। जब हम कंफर्म करते हैं तो कुछ सेकंड्स के लिए वेट करना है। कुछ सेकंड्स वेट करने के साथ ही आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि हमारा ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल हो चुका है। तो दोस्तों इस प्रकार अगर आपका ट्रांजैक्शन बार-बार फेल हो रहा है तो उसे आसानी से solve कर सकते हैं। तो दोस्तों I hope कि वीडियो आपको पसंद आया। पसंद आया तो लाइक करिए, फ्रेंड्स में शेयर करिए। तो बस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक। तब तक के लिए बाय, नमस्कार, आपका दिन शुभ हो।